चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड इतिहास के अंतर्गत उत्तराखंड का चंद राजवंश भाग टू। यहाँ हम देखेंगे उत्तराखंड के चंद राजवंश से संबंधित कुछ प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, चंपावत से अल्मोड़ा राजधानी परिवर्तन किस चंद ने की? तो चंपावत से अल्मोड़ा राजधानी परिवर्तन करने वाला चंद कौन सा था? क्योंकि स्टार्टिंग में चंद राजवंश चंपावत से शासन करता था, लेकिन कालांतर में राजधानी को अल्मोड़ा शिफ्ट कर दिया गया। तो इसका सही आंसर है बालो कल्याण चंद। बालो कल्याण चंद ने चंपावत से राजधानी को अल्मोड़ा शिफ्ट किया। अगला प्रश्न, कुमाऊं में पहला बंदोबस्त करने वाला चंद कौन सा था? तो भूमि बंदोबस्त टैक्स कलेक्ट करने के लिए किया जाता है। तो कुमाऊं के चंद राजाओं में से किस चंद ने पहली बार कुमाऊं में भूमि बंदोबस्त किया? तो इसका सही आंसर है रत्नचंद। रत्नचंद ने कुमाऊं में पहली बार भूमि बंदोबस्त किया और जिसका भूमि बंदोबस्त करने वाला अधिकारी था उसका नाम था जिंदा के तल। जिंदा के तल। अगला प्रश्न, इनमें से कौन एक रुद्रचंद का सेनापति था? तो चार ऑप्शन है, इनमें से एक रुद्रचंद का सेनापति था। तो नीलू कठायत, पुरुषोत्तम पंत, कालू तड़ागी और गजबुढ़िंगा। तो पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम पंत जो है वो थे रुद्रचंद के सेनापति। नीलू कठायत ज्ञानचंद फर्स्ट के सेनापति हैं, कालू तड़ागी सोमचंद के सेनापति हैं, जबकि गजबुढ़िंगा एक खस सेनापति था जिसने हत्या की थी भीष्मचंद की। अगला प्रश्न, अभिलेखों में किस चंद को चरित्रशील नृपति साहसी राजा कहा गया है? तो कुमाऊं के चंद राजवंशी अभिलेखों में चरित्रशील नृपति और साहसी राजा किस चंद के लिए कहा गया है? तो इसका सही जवाब है भारती चंद। अगला प्रश्न, किस चंद को लखुली बिराली नाम से संबोधित किया गया? लखुली बिराली एक चालाक बिल्ली की संज्ञा इसे दी जाती है। तो ये कहा गया था लक्ष्मीचंद के लिए, इसलिए क्योंकि लक्ष्मीचंद ने जहाँ उत्तराखंड, जहाँ गढ़वाल के परमार वंश पर सात बार आक्रमण किया था, वहीं ये हमेशा मुगलों से दब के रहता था, इसलिए इसको कहा गया था लखुली बिराली। अगला प्रश्न, कुमाऊं में चौथानी ब्राह्मणों की नियुक्ति किसने की थी? तो हमने देखा था कि अजयपाल ने परमार वंश के अजयपाल ने गढ़वाल में सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति की थी खाना बनाने के लिए। तो कुमाऊं में भी इसी प्रकार के ब्राह्मणों को चौथानी ब्राह्मण कहते हैं, जिसकी नियुक्ति की थी रुद्रचंद ने रुद्रचंद ने। अगला प्रश्न, तराई क्षेत्र में राज्य का विस्तार करने वाला पहला चंद कौन सा था? तो चंदों का तराई में विस्तार करने वाला, तराई का इलाका जिसे हम कहते हैं आज उधम सिंह नगर, चंपावत का नीचे वाला हिस्सा, तो इस तरफ विस्तार करने वाला पहला चंद राजा कौन था? तो ये था रुद्रचंद। रुद्रचंद ने पहली बार तराई की ओर विस्तार किया। अगला प्रश्न, अकबरनामा में किस चंद का उल्लेख है जिसने अकबर, जिसे अकबर ने चौरासी माल परगना जमीन उपहार दी थी? तो अकबर अकबरनामा में एक चंद का उल्लेख है जिसे अकबर ने चौरासी माल परगना अर्थात उधम सिंह नगर वाला उपजाऊ परगना उपहार में दिया था। तो ये थे रुद्रचंद, क्योंकि रुद्रचंद अकबर से मिले थे।
कौन सा चंद अकबर अकबर से लाहौर में मिला और उसने अकबर के साथ नागौर अभियान में भाग लिया? तो ये अभी हम बात कर रहे थे कि रुद्रचंद अकबर से लाहौर में मिलने गया और उसने अकबर के साथ नागौर अभियान पर भाग भी लिया था। इसका जिक्र अकबरनामा में है। अगला प्रश्न, गढ़वाल पर आक्रमण करने वाला पहला चंद कौन था? तो गढ़वाल पर आक्रमण करने वाला पहला चंद इनमें से था कीर्तिचंद, और कीर्तिचंद ने यह आक्रमण किया था अजयपाल पर। पहली बार अजयपाल पर आक्रमण करके कीर्ति कीर्तिचंद ने अजयपाल को हरा दिया था, लेकिन अगले ही वर्ष अजयपाल ने वापस कीर्तिचंद पर आक्रमण कर उसे हरा दिया। अगला प्रश्न, कौन सा चंद षड्यंत्रों से भयभीत होकर परमार राजा श्याम शाह के दरबार में चला गया? देखिए, एक ऐसा समय भी चंद वंश में आया जब राजवंश षड्यंत्रों से घिर गया, तो राजकुमार जो था एक तिरुमल चंद, वो भागकर परमार राजा श्याम शाह के दरबार में आ गया। श्याम शाह ने उसकी मदद करके उसे चंदों की गद्दी पर बैठाया। अगला प्रश्न, अल्मोड़ा में मल्ला महल का निर्माण किसने किया था? तो चंद राजवंश में कई सारे महलों का निर्माण किया गया, इस पर कई बार क्वेश्चंस भी आते हैं। तो मल्ला महल जो अल्मोड़ा में स्थापित किया गया, निर्माण किया गया, जिसका वो किसने किया? तो मल्ला महल का निर्माण किया था रुद्रचंद ने। अगला प्रश्न, चंदों को डोटी की दासता से मुक्ति दिलाने वाला चंद कौन सा था? तो हमने कल बात की थी कि सोमचंद डोटी के अधीन मांडलिक राजा था। तो चंदों को डोटी की दासता दासता से मुक्ति किसने दिलाई, अर्थात स्वतंत्र चंद्र चंद वंश की स्थापना किसने की? तो वो थे भारती चंद। भारती चंद ने डोटी के खिलाफ बारह वर्षीय युद्ध छेड़ दिया था। अगला प्रश्न, खस राजा पीर संबल का विद्रोह किस चंद के समय हुआ? तो एक चंद के समय एक खस राजा का पीर संबल का विद्रोह हुआ। लगभग उसका उसका सारा समय इस विद्रोह को दबाने में ही गुजर गया। तो वो थे तिरुमल चंद, जिनको श्याम शाह ने गद्दी पर बैठाया था। अगला प्रश्न, कट्टकाली की प्रथा किस चंद से संबंधित है? तो कट्टकाली की प्रथा एक ऐसी प्रथा थी कि जब भारती चंद ने, भारती चंद इसका सही आंसर है, जब भारती चंद ने आक्रमण किया था डोटी पर, बारह वर्षीय युद्ध छेड़ दिया था, तो उसके सैनिकों, उसने अपने सैनिकों को इजाज़त दी थी कि वो बिना विवाह संबंधी स्थापित किए औरतों को अपने साथ रख सकते हैं। इससे हुआ ये कि उन औरतों से उत्पन्न बच्चे नायक कहलाए। तो इसी प्रथा को कहते हैं कट्टकाली की प्रथा। अगला प्रश्न, चंपावत से अल्मोड़ा राजधानी परिवर्तन की योजना किस चंद ने बनाई थी? देखो, चंपावत से अल्मोड़ा राजधानी परिवर्तन की थी बालो कल्याण चंद ने, लेकिन योजना थी ये किसी और की। तो योजना किसकी थी ये? भीष्मचंद की, जो थे बालो कल्याण चंद के पिता। लेकिन एक खस गजभुटिंगा ने उनका वध कर दिया, जिस कारण से वो अपने सपने को साकार नहीं कर पाए। अगला प्रश्न, अल्मोड़ा में खगमरा किले का निर्माण किसने किया था? तो अल्मोड़ा में किले का निर्माण किया था खगमरा किले का निर्माण। तो किस ये किसने किया था? ये किया था भीष्मचंद ने। तो मैंने कहा भी था कि वो राजधानी परिवर्तन करना चाहते थे चंपावत से अल्मोड़ा, तो उन्होंने यहाँ एक किला भी बना दिया था खगमरा का किला, लेकिन कर नहीं पाए। उसके बाद उनके पुत्र बालो कल्याण चंद ने राजधानी परिवर्तन की। अगला प्रश्न, बागेश्वर के बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किस चंद ने किया? तो बागेश्वर का बागनाथ मंदिर जब जीर्ण शीर्ण अवस्था में चले गया तो उसका जीर्णोद्धार किस चंद शासक ने किया? तो ये किया था लक्ष्मी चंद ने 1602 में। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सी पुस्तक रुद्रचंद की नहीं है? तो देखो रुद्रचंद ने कुछ पुस्तकों की रचना भी की है, जिसमें ययाति चरित्रम, श्रवणिक धर्म निर्णय और ओसा रुद्रगोदया, ये तीनों है रुद्रचंद की। नीति शतक रुद्रचंद की नहीं है। अगला प्रश्न, अल्मोड़ा में नैल पोखर नामक किला किसने बनवाया? तो अल्मोड़ा में एक किला बनाया नैल पोखर। तो जैसे हमने देखा कि खगमरा किले का निर्माण भीष्मचंद ने किया, तो नैल पोखर का किसने किया? बालो कल्याण चंद ने। तो ये थे हमारे आज के कुछ क्वेश्चंस।